नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। दोस्तों मेरा नाम आर्यन जायसवाल है और पिछले कई महीनों से, मतलब जनवरी से मैं आप सभी को बीएड एग्जाम की जो तैयारी है, एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूँ और उनको काफ़ी टाइम मिला तैयारी करने के लिए कोरोना की वजह से, और सबने पेपर दिया और सब उम्मीद कर रहे होंगे उनको अच्छा सा कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि अभी काउंसलिंग किसी भी स्टेट का नहीं हुआ है, बहुत सारे स्टेट का अभी रिजल्ट भी नहीं आया है। वो बात की बात है, आपका काउंसलिंग भी होगा, आपका एडमिशन भी होगा, सब कुछ हो जाएगा। अब हम बात करेंगे उसके बाद की, यानी कि बीएड आप लोग एडमिशन ले लेते हो, फिर कॉलेज की बात करते हैं। बहुत सारे आपके दिमाग में डाउट चलते हैं, बहुत सारी चीज़ें चलती हैं, सबके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। अब देखो, बीएड की जो डिग्री होती है वो आपका क्या होता है, बैचलर ऑफ एजुकेशन होता है। अब इसका बेसिकली आपको कहाँ कहाँ पे फ़ायदा मिलने वाला है, सिंपल सा आप लोग टीचर बनने के लिए कर रहे हो, और अभी तो बीएड करने का क्रेज इसलिए ज़्यादा हो गया है क्योंकि प्राइमरी में भी आपको अब ऑप्शन मिल जाता है कि आप लोग बीएड करने के बाद जो प्राइमरी टीचर की वैकेंसी आती है उसमें भी भाग ले सकते हो। और मुझे लगता है कि सत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट ऐसे छात्र होंगे यहाँ पर जो लोग यही सोच रहे होंगे कि भैया बीएड कंप्लीट हो जाए तो प्राइमरी की जो नौकरी है हमको मिल जाए, क्योंकि प्राइमरी टीचर की जो नौकरी होती है थोड़ी आराम की नौकरी होती है और थोड़ा उसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना होता, तो आधे लोग तो यही सोच रहे होंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये चीज़ चल रही होगी, तो सबके ऊपर बात करेंगे सिंपल सा। तो अब ये मान के चलिए, देखिए अगर बीएड करने के बाद आप लोग सोच रहे हो कि सिंपल सा आपको टेट की, टेट का वैकेंसी आता है, टीटी आता है, टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, वो सभी को देना पड़ता है। अगर आपको आ, क्लास नर्सरी से लेकर के क्लास फाइव तक पढ़ाना है, क्लास सिक्स से लेकर के क्लास एट्थ तक पढ़ाना है, तो आपको टीटी यानी कि आपके पास टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट की जो सर्टिफिकेट होना चाहिए। साल में एक बार भी होता है, साल में दो बार भी होता है, टेट होता है, सी टेट होता है, अलग-अलग स्टेट का आपका टेट होता है। टेट का सिलेबस सबका सेम होता है, कुछ भी आपका अलग नहीं होता है, कुछ भी आपका, माफ़ कीजिएगा कभी-कभी ये गाड़ी आती है रास्ते में, कुछ भी आपका जो डिफरेंट है यहाँ पर आपका नहीं होता है। टेट और सी टेट में थोड़ा सा ये आता है, टेट जितने होते हैं चाहे जितने भी स्टेट हो सबके सेम होते हैं, मैं आपको बताए रखा हूँ, सब में सेम सिलेबस होता है, सबका जो पैटर्न होता है सेम होता है, क्वेश्चन पेपर जो आते हैं सेम एक ही जैसे आते हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है। तो टेट की तो तैयारी आप लोग करते रहिएगा। अगर आपको टीचर बनना है कहाँ से कहाँ तक भैया, क्लास नर्सरी से लेकर क्लास एट्थ तक बनता है बनना है, तो आपको भैया ये फॉर्म अप्लाई करना ही करना होगा। और ये आप कब अप्लाई कर सकते हो, देखो अप्लाई तो आप चाहो बीएड नहीं भी कर रहे हो, बीटीसी नहीं भी कर रहे हो, तब भी अप्लाई कर सकते हो, तब भी पेपर दे सकते हो। अब साल में दो बार होता है, साल में अगर एक बार भी होता है, दो बार भी होता है, तो मैं आपको एक ही चीज़ सजेस्ट करूँगा, अभी सितंबर ख़त्म होने वाला है, सितंबर तक तो वैकेंसी आ जाती थी, मतलब ये जो फॉर्म है आ जाता था, इसको वैकेंसी नहीं बोलेंगे, इसको फॉर्म बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको अच्छी खासी सीटें मिल जाती हैं, तो आप लोग आराम दो लाख तीन लाख लोग इसमें पास हो जाते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जब भी आपका फॉर्म आएगा मैं आपको बता दूंगा। आप लोग को अभी तो वैलिड नहीं होगा, बट भरिएगा ज़रूर, आपको एक बार पेपर देना है, देखना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मस्ट होता है। अभी आगे आप लोग जब सुपर टेट की वैकेंसी आएगी, सुपर टेट आप लोग फिल करोगे तो वहाँ पर भी थोड़ा बहुत आपको मिलता जुलता ही पढ़ना रहेगा। तो सुपर टेट की बात बाद में करेंगे, सिंपल सा अभी आपको मैंने आपको बता दिया यहाँ पर टेट की वैकेंसी के बारे में कि टेट क्या होता है। कुछ लोग को पता ही नहीं भैया टेट होता क्या है। तो टेट यही होता है भाई, आपका एक टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। टेट आपके पास एक सर्टिफिकेट जैसा होता है कि जब टीचर की वैकेंसी आएगी नर्सरी से लेकर फाइव तक, सिक्स से लेकर एट्थ तक, तब आप लोग जो है टेट अपना यूज कर सकते हो। अगर आप लोग सेंट्रल लेवल पर जाना चाहते हो, केवीएस में नौकरी करना चाहते हो, तो वहाँ पर आपको सी टेट पास करना होगा। सी टेट के बाद उनकी वैकेंसी आती है, तो अगर आप सी टेट क्लियर किए रहेंगे तो आप उनकी वैकेंसी को जो है जब वैकेंसी आएगी तो उसका फॉर्म फिल करके उनके एग्जाम को पास करके आप लोग क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ये होता है टेट और सी टेट का बेसिकली मतलब। तो टेट और सी टेट से मैंने आपको बता दिया कहाँ से कहाँ तक आप लोग पढ़ा सकते हो। लेकिन अगर आप लोग उसके ऊपर जाओगे, नाइन टेंथ वालों को अगर आपको पढ़ाना है तो आपको टीजीटी या इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाना है तो पीजीटी आपके पास होना चाहिए। पीजीटी की वैकेंसी मतलब पी पीजीटी का जो फॉर्म आता है उसको आपको पास करना होगा। अब टीजीटी तो भाई अगर आपने ग्रेजुएशन के बाद बीएड कर रखा है, ग्रेजुएशन के बाद अगर आपने बीएड कर रखा है तो टीजीटी की वैकेंसीज आती हैं और वो आपके सब्जेक्ट के ऊपर आता है। अब ये डिपेंड करता है, यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपका डिपेंड करता है बीएड में आपने कौन-कौन से सब्जेक्ट लिए हुए हैं। जैसे आप साइंस साइड से हैं, आपने बीएससी कर रखा था, वहाँ पर मैथमेटिक्स, फिजिक्स जो केमिस्ट्री था, तो आपने I hope BEd में भी उसी तरह के कुछ सब्जेक्ट ले रखे होंगे। तो दो सब्जेक्ट कॉमन वही आपके मेन होते हैं, दो सब्जेक्ट, वही सब्जेक्ट को बेस बना करके आपको आगे टीजीटी में नौकरी मिलती है। प्राइमरी वाले में तो आपके सब्जेक्ट से कोई मतलब ही नहीं है, प्राइमरी में, अपर प्राइमरी में आपके सब्जेक्ट से कोई मतलब ही नहीं है। सब्जेक्ट का मेन फंडा आके फंसता है आपके टीजीटी में। तो अगर आप लोग टीजीटी पीजीटी में अगर आप लोग चाहते हो नौकरी करना, आप लोग चाहते हो भैया हमको प्राइमरी में नहीं पढ़ाना है, हम टीजीटी पीजीटी की तरफ जाना चाहते हैं, तो आपको भैया सिंपल सा फोकस करना होगा अपने सब्जेक्ट को चूज़ करने पर। आप किस सब्जेक्ट में बहुत अच्छे हैं, क्योंकि आपको आगे उसी की पढ़ाई करनी है, उसी की तैयारी करनी है। बीएससी में या बीए में आपने कौन सा सब्जेक्ट ले रखा है उसमें से वॉइसली चूज़ करिएगा। वैसे लास्ट में जो आपके दो ईयर में जो सब्जेक्ट होते हैं उसी हिसाब से आपको सब्जेक्ट चूज मिलता है आपको। और ऐसे सब्जेक्ट मिलते हैं जो हाई स्कूल टेंथ में, हाई स्कूल में इंटर में होते हैं। ऐसा नहीं कि हाई स्कूल इंटर में नहीं है आपको वो सब्जेक्ट दे दिया जाए। जैसे मैं आपको सिंपल से एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे किसी का बीए में लास्ट ईयर में पॉलिटिकल मान लीजिए इतिहास है और एक आपका मान लीजिए सोशियोलॉजी है, ठीक है, एक सोशियोलॉजी है। अब सोशियोलॉजी जैसे सब्जेक्ट जो है आपका होता है नहीं, क्या बोलते हैं हाई स्कूल में, तो आपको इतिहास तो मिल जाएगा, इतिहास के साथ साथ आपको सिविक्स दे दिया जाएगा, यानी कि नागरिक शास्त्र दे दिया जाएगा जो कि सोशियोलॉजी से संबंधित है। इसी तरह आपका बेसिकली जो है आ, क्या नाम है, जब आप लोग पढ़ने जाते हो, जब आप लोग जैसे मान लीजिए जूलॉजी बॉटनी या किसी ने ले रखा है तो उसको बायोलॉजी से संबंधित जो आपके साइंस या बायोलॉजी आपको मिल जाएगा। इस तरह के आपके सब्जेक्ट जो आपको मिलते हैं आपको बी में। तो आपको सब्जेक्ट जो है थोड़ा वाइजली चूज करना है, अपने टीचर से एक बार अच्छे से बात कर लेना है, सर कौन से सब्जेक्ट की जो वैकेंसी है अच्छे से आती है। आपको अपने थोड़ा चार पाँच साल का एक निकाल करके रख लेना है भैया कौन से टीचर की वैकेंसी ज़्यादा आ रही है, टीजीटी में किसकी वैकेंसी ज़्यादा आ रही है, उस हिसाब से थोड़ा चूज करिएगा। और बहुत ज़्यादा आपके पास ऑप्शन भी नहीं होता क्योंकि आपने जो ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट ले रखा है उसी के हिसाब से आपको सब्जेक्ट जो है मिलता है। दो सब्जेक्ट ही लेना होता है और तीन सब्जेक्ट तो पहले साल में आपके कॉमन ही होते हैं, ठीक है। बस यही सिंपल सी बात आपको यहाँ पर बतानी थी।
अब बीएड आप लोग करने जा रहे हैं, आप लोग को बेस्ट ऑफ लक। बस अपनी जो तैयारी है अच्छे से करिएगा, अपनी जो पढ़ाई है अभी से यार उसमें टाइम दे दो, अपनी पढ़ाई पर अभी से टाइम दे दो। ये नहीं कि भैया जब बीएड का last year first last year पहुँच जाएंगे तब हम लोग मतलब सरकारी नौकरी तरफ भागेंगे। अगर आपको सरकारी नौकरी करना है, सरकारी टीचर बनना है, तो अभी से आपको मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है कंपटीशन। पहले जैसा अब नहीं रहा। अब तो यहाँ पर डीएलएड वाले भी, बीटीसी वाले भी, मतलब सब आपके क्षेत्र में हैं। मतलब बहुत सारे लोग एक साथ फॉर्म भरते हैं, बहुत सारे लोग पेपर देते हैं, तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो आपको अभी से ही तैयारी जो अपनी करनी होगी। तैयारी करवा रहा था मैं, बट आप लोग उतना इंटरेस्टेड नहीं थे। तैयारी करवाऊँगा मैं, उसकी टेंशन मत लीजिए। अभी चैनल पर दस पंद्रह वीडियो बढ़ बना चुका हूँ, दस पंद्रह क्लासेस ले चुका हूँ। लेना चाहते हैं जाकर के ले सकते हैं। बट अगर आप लोग बीएड की तैयारी कर रहे हैं तो मैंने जितने पॉइंट्स आपको बताए उतना ध्यान दिमाग में रखना है। आपके दिमाग में कोई और सवाल चल रहा हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, सिंपल सा कमेंट करके, या इंस्टाग्राम की ID at the rate dear Guruji मैं यहाँ पर मेंशन कर दे रहा हूँ, यहाँ पर आप लोग जाकर के मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज करके आप अपने जो सवाल है पूछ सकते हैं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।